नमस्कार, मैं अनामिका राज, आप देख रहे हैं d people voice. आइए डालते हैं आज के कुछ प्रमुख खबरों पर एक नज़र। बिहार में चुनावी सरगर्मी जैसे जैसे तेज हो रही है, वैसे वैसे ही पक्ष और विपक्ष के हमले में भी तेजी आ रही है। इसी दौरान नीतीश कुमार ने एक चुनावी सभा में एक बड़ा दांव खेलते हुए कहा कि जातियों को आबादी के हिसाब से आरक्षण मिले। नीतीश कुमार के इस दांव को एक बड़े चुनावी दांव के रूप में देखा जा रहा है। चूंकि वाल्मीकि नगर में थारू जाति को जनजाति में शुमार करने की मांग का समर्थन करते हुए नीतीश ने कहा कि जनगणना कराने में हम लोगों का कोई हाथ नहीं, लेकिन हम चाहेंगे कि जितनी लोगों की आबादी है उस हिसाब से सबको आरक्षण मिले। वहीं दूसरी ओर सिकटा में तेजस्वी पर निशाना साधते हुए नीतीश कुमार ने कहा कि 10 लाख को क्यों, 1 करोड़ को दे दो रोजगार, लेकिन पैसवा कहाँ से लाओगे, वह पैसा आसमान से लाओगे? खैर वाद विवाद जो भी हो, पर नीतीश कुमार के इस दांव को एक बड़े राजनीति के रूप में देखा जा रहा है। आयकर विभाग की टीम ने लाखों रुपए की टैक्स चोरी के आरोप में भागलपुर के दो ठेकेदार भाइयों को ललन कुमार और सुमन कुमार के यहाँ एक साथ छापेमारी की। छापेमारी के क्रम में आयकर टीम को 50 लाख रुपए एक साथ कैश मिले। करोड़ों की बेनामी संपत्तियों का भी भंडाफोड़ हुआ। छापेमारी की प्रक्रिया गुरुवार सुबह सात बजे से ही देर रात तक होती रही। वहीं दूसरी ओर पटना में भी आयकर टीम ने अपना डंडा चलाया। पटना के दो ठेकेदार के ठिकाने पर छापेमारी की। सूत्रों के हवाले से ज्ञात हुआ कि पटना में हनुमान नगर, पाटलिपुत्र कॉलोनी और फ्रेजर रोड स्थित आवास और कार्यालय के अलावा दीघा में फैक्ट्री और हिलसा में देर रात तक उनके ठिकाने पर कार्रवाई होती रही। वहीं एक बात खुलकर सामने आई कि दोनों जल नल योजना से जुड़े बड़े ठेकेदार। बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीरे धीरे कम होती जा रही है, परंतु इसके बाद भी हर दिन नए संक्रमित के मिलने का सिलसिला अब भी बरकरार है। बीते गुरुवार को एक लाख इकतीस हजार तीन सौ संतावन सैंपल की जांच की गई, जिसमें सात सौ तिरासी नए संक्रमित मिले, जबकि बुधवार को चौदह हजार चार सौ बावन सैंपल की जांच हुई, जिसमें आठ सौ सत्तर नए संक्रमित मिले। इस तरह से बिहार में कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख चौदह हजार नौ सौ छियालीस हो गई है। इनमें से अब तक दो लाख पाँच हजार तीन सौ पचासी ठीक हो चुके हैं। बिहार की रिकवरी दर अब भी पंचानवे दशमलव पचपन फीसदी पर आ गई है। जहां तक बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या की बात है तो यह कम होकर आठ हजार चार सौ चौरासी ही रह गई है। ऐसे ही खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें d people voice. अगर आप हमारे वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।